प्यारे विद्यार्थियों, छोटे भाइयों बहनों, आइए आज हम लोग चर्चा करते हैं भारतीय न्याय संहिता 2023 की महत्वपूर्ण धाराओं पर। हमने अभी तक पढ़ा धारा एक को, धारा दो को, फिर धारा तीन खंड पाँच को। इसके बाद हमने धारा 190, एक को भी पढ़ा। अब हम उसी क्रम में चैप्टर वाइज शुरुआत करने जा रहे हैं। इंपॉर्टेंट सेक्शंस को देखेंगे। एक नया अध्याय है अध्याय तीन, जिसमें चौदह से लेकर चवालीस तक की धाराएं हैं, इन्हें हम देखने जा रहे हैं। और इस चैप्टर का नाम है जनरल एक्सेप्शंस या सामान्य अपवाद या साधारण अपवाद। ठीक है, इस चैप्टर में हम लोग जो कुछ भी पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है, वो अपवाद के रूप में है। ये शब्द को पढ़िएगा, क्या है ये? अपवाद। यानी जो सामान्य परिस्थितियां होती हैं उससे हटकर जब कोई कार्य होता है तो उसे हम क्या कहते हैं? अपवाद। जैसे दो धन दो बराबर चार, लेकिन अगर कहीं कैलकुलेशन में दो धन दो बराबर पांच आ जाए तो ये क्या बन जाएगा? अपवाद हो गया। कैसे हुआ ये सोचना पड़ेगा। तो इसी प्रकार की स्थितियों के लिए जो अपवादात्मक हैं हम उन्हें पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ जो अपवाद है साधारण, उसका मतलब क्या है कि अगर ए ने बी की हत्या की, ध्यान दीजिएगा, बी को जान से मार दिया, मार दिया, तो ए के ऊपर हत्या का मुकदमा दर्ज होगा। सामान्य सी बात है, धारा और सेक्शन ना बताकर सीधा अपराध बता रहा हूं, उसको समझिए। ए ने अगर बी को गोली मारी, तलवार से गला काटा, पेट में चाकू मारी, किसी भी प्रकार से उसको जान से मार दिया, तो ए पर जो मुकदमा दर्ज होगा वो होगा हत्या का। ये सभी दुनिया के लोग जानते हैं। लेकिन अगर हम कह दें कि ए पागल है, अगर हम ये कह दें कि ए पागल है और इसने फिर यही काम किया है, तो इसको बचाव मिल जाएगा, ए को बचाव मिल जाएगा। यही बचाव इन अपवादों में हमें पढ़ना है। यानी जब हम अपवाद की बात करते हैं तो अपवाद में उन परिस्थितियों के बारे में पढ़ना है जिनमें किसी व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य अपराध नहीं होता। सामान्यतः उसी व्यक्ति द्वारा, अगर ये व्यक्ति कोई कार्य करता है तो अपराध होगा, लेकिन अगर इन परिस्थितियों के अंतर्गत आने वाला कोई व्यक्ति कोई कार्य करेगा तो वो अपवाद नहीं होगा। ऐसी बहुत सारी परिस्थितियां हैं। जैसे मैं कहूं कि ये जो आदमी है ये छह साल का है और इसने इसको मार दिया, छह साल के बच्चे ने बी को जान से मार दिया, तो ये अपवाद में आ जाएगा, क्योंकि सात साल से कम आयु के बच्चे द्वारा किया गया कार्य अपराध ही नहीं होता, तो फिर ये बच गया। यानी उन अपवादात्मक परिस्थितियों को हम धारा चौदह से लेकर चवालीस के बीच में पढ़ने जा रहे हैं जिनमें किए गए कार्य अपराध नहीं होते हैं। ठीक है, जब हम इसे पढ़े रहेंगे तो जब जब हमारे सामने प्रश्न आएगा तो हम बेहतर तरीके से समझ सकेंगे। बेयर एक्ट के प्रोविजंस को लिख दिया है, फिर इसे आसान करूंगा, इनकी आवश्यकता तो बताऊंगा, क्या क्या रेलिवेंट है क्या नहीं है, सब कुछ होगा, कौन से इलस्ट्रेशन है, कौन से उदाहरण है, कौन से परीक्षा में आते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। कोशिश करिएगा समझने की, देखने की। भाषा कठिन हो सकती है, थोड़ा सा समझ में आने में दिक्कत आएगी, लेकिन प्रयास करेंगे तो सब कुछ संभव है।
देखिए ये है आपका, मैंने आपको एक इशारा किया कि इसे मिटा देता हूं। मैंने आपको इशारा किया कि 14 से लेकर के 44 के बीच में है, तो इस पॉइंट को नोट कर लीजिए। यानी जनरल एक्सेप्शन कहां पर हैं, 14 से 44 के बीच में दिए गए हैं। इन जनरल एक्सेप्शंस में हम लोग तमाम चीजें पढ़ेंगे। इसी में हम राइट टू प्राइवेट DEFENCE हम इसे भी पढ़ेंगे, यानी प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार, अपने खिलाफ अगर कोई घटना घटित हो रही है तब क्या करेंगे, अपनी संपत्ति के खिलाफ कोई घटना घटित हो रही है तब भी क्या करेंगे, इन सब के संदर्भ में हम पढ़ने जा रहे हैं। कुछ अमेंडमेंट हुए हैं इस एक्ट में, उनको भी हम पढ़ेंगे। कुछ चीजें हटाई गई हैं, कुछ चीजें जोड़ी गई हैं, उन सब बातों को लेकर हम लोग आज शुरुआत करने जा रहे हैं। अब ये प्रॉपर चैप्टर है, इसमें हमारी लापरवाही कहीं से भी माफी योग्य नहीं है। एक एक बात को समझिएगा। अब पहली धारा हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, धारा 14 या सेक्शन 14, ठीक है, सेक्शन 14। इस सेक्शन की बात अगर करें हम पुरानी किताब आईपीसी के संदर्भ में बात करें तो जो पुरानी किताब हमारी है आईपीसी, पुरानी किताब जो हमारी है आईपीसी, इस किताब की धारा 76 है। ये धारा 76 में जो बात कही गई है उसकी लोकेशन को चेंज करके कहां रख दिया गया है, धारा 14 में रख दिया गया है। अब यहां की जो हेडिंग है उस पर ध्यान दीजिएगा, ये क्या कहते हैं, पूरी बात को समझने का प्रयास करिएगा। ये कहते हैं कि विधि द्वारा आबद्ध या तथ्य की भूल के कारण अपने आप को विधि द्वारा आबद्ध होने का विश्वास करने वाले व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य। ये हेडिंग है, इतनी बड़ी हेडिंग है। इसमें दो बातें हम लोग पढ़ रहे हैं, एक तो विधि द्वारा आबद्ध है, एक तथ्य की भूल की बात पढ़ रहे हैं। अब मैं इसे एक एक करके बात को पढ़ूंगा और आपको देखना है, फिर इसके बाद में हम इसे समझेंगे। इसमें जब भी हम जनरल एक्सेप्शंस पढ़ेंगे तो पहले ये लाइन हमेशा आपको देखने को मिलेगी, कोई बात अपराध नहीं है। यानी हर सेक्शन में ये लाइन आपको देखने को मिलेगी कि कोई बात अपराध नहीं है। अब इसके बाद सेक्शन शुरू होगा, क्या है, कोई बात अपराध नहीं है जो किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा की जाए जो उसे करने के लिए विधि द्वारा आबद्ध है, या जो तथ्य की भूल के कारण, ना कि विधि की भूल के कारण, सद्भावपूर्वक विश्वास करता है कि वह उसे करने के लिए विधि द्वारा आबद्ध है। अब इसको पढ़ने से आपको कुछ सामान्य ढंग से तो कुछ समझ में आया होगा, लेकिन बहुत कुछ समझ में नहीं आया होगा, ऐसा मेरा मानना है। जब हमने भी पढ़ा था तो हमें भी समझ में नहीं आया था, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है कि अगर आप समझ नहीं पाए तो आपको लगे हम बहुत पीछे हो गए। इतिहास भूगोल नहीं है, ये विधि है और हर शब्द के अलग अर्थ हैं, मायने हैं, समझना ही होगा। अंग्रेजी में भी देख लें, act done by a person bound और by mistake of fact believing himself bound by law, nothing is an offence, ये लाइन बार बार मिलेगी, which is done by a person who is और who by reason of a mistake of fact and not by a reason of mistake of law in good faith believes himself be himself to be bound by law to do it.
यानी इन बातों में आपने कुछ शब्दों को देखा होगा, जैसे एक शब्द आपके पास आया है, तथ्य की बात आई है कि तथ्य की भूल के कारण, ना कि विधि की भूल के कारण। और एक बात आई है आपके पास विधि द्वारा आबद्ध। ये दो बातें आपके पास आई हैं। अब इनको समझ लीजिए। इस धारा का एक सार गर्भित अर्थ है, अगर सिंपल शब्दों में देखना चाहें, परीक्षा में जो पूछा गया है, पूछा गया है तथ्य की भूल, तथ्य की भूल क्षम्य है, क्षम्य है, विधि की नहीं। यही परीक्षा में बहुत पूछा जाता है। Mistake of fact is excusable but mistake of law is not. यानी मिस्टेक ऑफ फैक्ट, अगर हम तथ्य की भूल कर देते हैं तो उसे तो क्षमा किया जा सकता है, लेकिन कोई ये कहे कि हम मिस्टेक ऑफ लॉ कर दें, कानून की जानकारी का अभाव बताएं या हमें पता नहीं था, तो ये क्षमा योग्य नहीं है। ये धारा की मेन पॉइंट यही है, इतनी बात को समझिएगा। दूसरी बात क्या है, ये उन्होंने कहा कि अपने आप को विधि द्वारा आबद्ध, यानी कोई व्यक्ति अपने किसी कार्य को कानून के नियमों के तहत ये समझता है कि I am bound to do it, मैं इस बात को करने के लिए आबद्ध हूं, मुझे बाध्यकारी बनाया गया है, मुझे करना चाहिए, तो उसको करने की बात की गई है। अब इसके एग्जाम्पल को देखने चल रहे हैं हम लोग, फिर हम इसको विस्तार से एक बार फिर समझेंगे तो हो सकता है आपको आसानी से चीजें समझ में आए। आइए अब देखिए इसके दो एग्जाम्पल्स को देखिएगा। दो एग्जाम्पल्स मैं थोड़ा समझा दूं आपको तो अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर आप कंफ्यूज करेंगे। देखिए यहाँ क्या है, एक तो बात कहा गया है विधि द्वारा आबद्ध, आबद्ध। दूसरा कहा गया है कि तथ्य की भूल क्षम्य है, विधि की नहीं। अब देखिए पहले वाले में तो बहुत कुछ समझना सोचना है नहीं। विधि द्वारा आबद्ध माने जिसे कानून करता कहता है कि ये काम आपको करना चाहिए। जैसे आप एक कांस्टेबल हैं और यहां पर कोई एसओ है या एसएचओ है, यानी थाना इंचार्ज है। किसी घटना स्थल पर थाना इंचार्ज ने कहा मारो लाठी इनको, खदेड़ो, आपने लाठी मारे खदेड़ दिया, तो आप विधि द्वारा आबद्ध हैं। आपने स्वयं कोई काम नहीं किया, आपने उस व्यवस्था को बनाने के लिए लाठी लेके दौड़ाने का प्रयास किया, तो विधि द्वारा आबद्ध हैं आप, कोई ऐसी बात नहीं है। तो ये एक सामान्य प्रोसेस है, जो टेक्निकल है वो ये है कि तथ्य की भूल क्षम्य है, विधि की नहीं। अब तथ्य माने क्या होता है? तथ्य को अंग्रेजी में बोलते हैं फैक्ट।
अंग्रेजी बोलते हैं फैक्ट। इस दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है हर क्षण, वो अपने आप में एक फैक्ट है। जैसे कल हम लोगों ने धारा 190, 189 पढ़ी थी, ये एक तथ्य है। परसों हमने धारा 3 खंड 5 पढ़ा था, ये भी एक तथ्य है। उसके पहले धारा 2 पढ़ी थी, ये भी एक तथ्य है। उसके बाद धारा 1 पढ़ी थी, ये भी तथ्य है। उसके पहले हमने कुछ नहीं पढ़ा था बीएनएस में, ये भी एक तथ्य है। तो तथ्य का मतलब है वो छोटी छोटी सूचनाएं, वो छोटी छोटी बातें जो घटित हो रही हैं हमारे जीवन में। आज आपने पराठा खाया अगर, तो ये भी एक तथ्य है। शाम को रोटी खाई तो ये भी एक तथ्य है। तथ्य माने सूचनाओं की संख्या जो हजारों लाखों की तादाद में हमारे पास है। इनका इंपॉर्टेंस तब होता है जब किसी आपराधिक घटना का घटित होना पाया जाता है। नॉर्मल लाइफ में हमारे तथ्य हजारों चल रहे हैं, उनकी बात हो रही है। यानी तथ्य का मतलब छोटी छोटी घटनाएं, घटनाएं जो घटित हो रही हैं, घटित हो रही हैं। तो उन्होंने क्या कहा, तथ्य की भूल क्षम्य है, यानी कोई मिस्टेक ऑफ फैक्ट हो रहा है। ध्यान दीजिएगा, दो तरह के मिस्टेक्स हैं। मिस्टेक ऑफ फैक्ट, तथ्य की भूल, इसको तो कहा कि ये तो क्षमा योग्य है, लेकिन अगर यही मिस्टेक क्या हो जाए, मिस्टेक ऑफ लॉ हो जाए, हम कहें कि कानून की जानकारी हमको नहीं है, तो हमें बचाव नहीं मिलेगा। ध्यान देना कैसे एग्जाम्पल दे रहा हूं। जैसे कोई अगर डिलीवरी बॉय है, सामान लेके आते हैं डिलीवरी बॉय, बिग बास्केट से आते हैं तमाम सामान लेकर के, और ये जोमेटो वाले हैं, स्विगी वाले हैं, सब लाते हैं, मुर्गा लेके आ रहे हैं, बिरयानी लेके आ रहे हैं, पनीर लेके आ रहे हैं, मिठाई लेकर आ रहे हैं, जो भी आप सामान मंगाते हो, सब्जी मंगा रहे हैं, दूध मंगा रहे हैं, सब लेकर आते हैं घरों तक। तो अगर मान लीजिए कि खाना, सामान जो है या गुड्स जो है वो ए के घर पहुंचाना था, लेकिन बाई मिस्टेक वो बी के घर पहुंच गया। मिस्टेक की बात कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, बाई मिस्टेक ऐसा हो गया, किसी वजह से फ्लैट नंबर समझ नहीं पाया, ऊपर नीचे हो गया और वो दूसरे को डिलीवर कर दिया, देना ऐसे था दे दिया ऐसे। तो इसके द्वारा जो घटना घटी है ये क्या है, तथ्य की भूल है। कैसी घटना है, तथ्य की भूल है ये। ठीक है, समझ में आ रहा है, तो तथ्य की भूल है। चलिए <laughs> हाँ, अब जैसे यहां हमने देख लिया तथ्य की भूल है, लेकिन अगर हम ये कहें कि हमने साहब एक चाकू लिया और हमने एक लड़की अच्छी सी आ रही थी बी, उसकी हमको आंख बहुत अच्छी लगी, साहब नया नया चाकू लिया तो हमने चेक करने के लिए उसकी आंख निकाल ली, और एक जो है बढ़िया से कांच के बर्तन में उसकी आंख रखे हैं, बहुत अच्छी लग रही है आंख, सुंदर आंख। हमें सब पता नहीं था कानून में ऐसा कोई अपराध है क्या, सब क्या आंख निकालना अपराध है। हमें कानून जानकारी नहीं थी, धारा का पता नहीं था साहब कि ये अपराध है, नहीं तो हम नहीं निकालते। आप इस चीज का बचाव कभी जिंदगी में नहीं ले पाएंगे। आप ये कहें कि मुझे मिस्टेक ऑफ लॉ हो गया साहब, कानून नहीं पता था, धारा नहीं पता थी, हमने लड़की को जा रहे थे, हमने उसको चुम्मा ले लिया, अच्छी लग रही थी, हमें नहीं पता था कि सर चुम्मा लेना अपराध है, छेड़खानी हो गया, मुकदमा दर्ज हो जाएगा आपके खिलाफ। आपने किसी की आंख निकाली, आपने छेड़खानी की हरकत की, आपने किसी का सामान छीन लिया, छीन लिया, और आप कहते हैं कि साहब हमको कानून का पता नहीं है, हमने एलएलबी नहीं की है, हमको धाराओं का ज्ञान नहीं है, तो कानून इसका बचाव आपको नहीं देगा। बचाव किसका मिलेगा? मिस्टेक ऑफ फैक्ट का मिलेगा, ना कि मिस्टेक ऑफ लॉ का। यानी तथ्य की भूल क्षम्य है, विधि की नहीं। क्लियर हो रहा होगा? अब क्लियर हो रहा होगा तो थोड़ा सा बैक होके समझ लिया जाए। अब ये दो दृष्टांत हैं आपके सामने, इलस्ट्रेशंस कहते हैं, ये कानून की किताब में लिखे हैं, मैं नहीं बना रहा इन्हें। जब परीक्षाओं में आते हैं तो जनरली इन्हीं को डाला जाता है, इन्हीं को डाल दिया जाता है, या फिर कभी कोई कोई घटना क्रिएट भी कर देते हैं, लेकिन जनरली यही डाले जाते हैं। पीसीएस जे एचजीएस तक की परीक्षाओं में यही आते हैं। यानी जज बनने के लिए पूछा जाता है, आप तो सिर्फ दरोगा ही बनने जा रहे हैं। दरोगा माने कोई बहुत बड़ा ज्ञानी नहीं कानून, कानून का, सामान्य जानकारी होना चाहिए। ठीक है, तो आइए यहां देखते हैं। अब पहला और दूसरा दो दृष्टांत हैं, दोनों को आप समझेंगे। विधि के समादेशों के अनुरूप में एक वरिष्ठ अधिकारी के आदेश से एक सैनिक भीड़ पर गोली चलाता है। ध्यान दीजिए, विधि के समादेशों में यानी कानून के अनुपालन के अनुसार एक वरिष्ठ अधिकारी ने आदेश दिया कि गोली चला दो, और सैनिक ने गोली चला दी। उसमें कुछ लोग मर गए होंगे, कुछ घटना घटित हुई होगी। तो इसी संदर्भ में कहा जाता है कि एक सैनिक का भीड़ पर गोली चलाता है तो का के द्वारा किया गया क्या कार्य क्या है, अपराध है या नहीं है। तो ये धारा यही कहती है कि का ने कोई अपराध नहीं किया, चाहे उसमें आदमी मर गया हो, चाहे उसके पेट में गोली लगी हो, सर में लगी हो, इससे मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि विधि द्वारा आबद्ध है। पहला खंड मैंने आपको बताया, इसमें तथ्य की भूल नहीं है, इसमें क्या विधि द्वारा आबद्ध है। क्या कहा जा रहा है? विधि के समादेशों के अनुरूप, यानी कानून का अनुपालन करते हुए वरिष्ठ अधिकारी के आदेश से, वरिष्ठ अधिकारी ने आदेश दिया तब आपने अपने मनमानी चलाने लगे गोली, तब नहीं माना जाएगा। यह ध्यान देना है, अगर ऐसा हुआ है तो इसने कोई अपराध नहीं किया। क्वेश्चन आएगा, ये लाइन नहीं रहेगी, ऑप्शन में लाइन रहेगी, तो आपको टिक लगाना होगा कि का ने कोई अपराध नहीं किया। दूसरे एग्जाम्पल पर आ जाइए।
न्यायालय का अधिकारी का, न्यायालय का अधिकारी का मां को गिरफ्तार करने के लिए उस न्यायालय द्वारा आदिष्ट किए जाने पर, यानी न्यायालय ने कोई आदेश दिया होगा, न्यायालय द्वारा आदिष्ट किए जाने पर और सम्यक जांच करने के पश्चात, यानी जैसी जांच करना जरूरी है उस जांच को करने के पश्चात, ध्यान दीजिएगा, न्यायालय का अधिकारी का मां को गिरफ्तार करने के लिए, यानी अधिकारी का है और मां को गिरफ्तार करने के लिए, यानी मां के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, मां को गिरफ्तार करने के लिए उस न्यायालय द्वारा आदिष्ट किए जाने पर, न्यायालय द्वारा आदिष्ट यानी न्यायालय ने कोई ऑर्डर दिया है, उसकी तरफ इशारा किया है, इसको गिरफ्तार करना है, कुछ ऐसा हुआ या तो सम्मन जारी किया गया है या वारंट जारी किया गया, कुछ ना कुछ हुआ है, तो क्या कह रहे हैं, न्यायालय द्वारा आदिष्ट किए जाने पर और उस और सम्यक जांच करने के पश्चात, सम्यक जांच का मतलब होता है कि रीजनेबल तरीके से इंक्वायरी सेटअप करने के बाद, पूरी जांच करने के पश्चात यह विश्वास करके कि या ही मां है, ध्यान दीजिएगा, मां को गिरफ्तार करना है लेकिन जांच में वो पाता है कि या ही मां है और या को गिरफ्तार कर लेता है, या को गिरफ्तार कर लेता है, तो फिर कौन सा अपराध किया? यही प्रश्न यहां पर है। अभी तथ्य की भूल पर बात होने जा रही है, यानी या एक थर्ड पार्टी है, एक अलग व्यक्ति है, करना था गिरफ्तार मां को और कर लिया गिरफ्तार या को, तो कहा जा रहा है गिरफ्तार कर लेता है तो का ने कोई अपराध नहीं किया, क्योंकि ये क्या है, तथ्य की भूल है। समझ में आ रहा है, तथ्य की भूल है। यहां क्या है, विधि द्वारा आबद्ध है। दोनों बातें ध्यान रखिएगा, आबद्ध है। तो ये आपके सामने एग्जाम्पल है। इसमें अगर आपको न समझ में आया तो फिर एक बार समझिए। अगर आदेश मां को अरेस्ट करने का हुआ था और किसी वजह से जांच वांच करने के बाद भी सब इंस्पेक्टर महोदय को ऐसा लगता है कि फला व्यक्ति ही वही है और उनने पकड़ लिया, बाद में मालूम चला कि वो नहीं है, तो इसके लिए दरोगा जी पे कार्रवाई नहीं होगी, क्योंकि तथ्य की भूल क्षम्य है, विधि की नहीं। ठीक है, तो तथ्य की भूल की वजह से इनको बचाव मिल जाएगा। ये सेक्शन था। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आई होंगी चीजें, नहीं आई है तो फिर से एक बार इसको देखिएगा और कोशिश करिएगा, समझ में आएगा। अब हम यहां बात कर रहे हैं धारा पंद्रह की। धारा पंद्रह आईपीसी की धारा धारा सतहत्तर से मिलती है। सतहत्तर, ये धाराएं साथ साथ चल रही हैं, इसको भी याद रखिएगा। धारा पंद्रह आईपीसी की धारा सतहत्तर से मैच करती है। बस खाली याद कर लेना है, बहुत ऐसा परेशान नहीं होना है, बस एक बार पढ़े रहोगे तो हमेशा सही आंसर ही निकलेगा। न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश का कार्य, धारा क्या कहती है, हेडिंग क्या है, न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश का कार्य।
है ना। एक्ट ऑफ जज व्हेन एक्टिंग जुडिशियली, न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश का कार्य। अब क्या कहा जा रहा है इसे गौर से देखिएगा। मैं जो भी आपके सामने पेश कर रहा हूं, आप ये कहो कि अब इसको मैं अपने हाथ से लिख दूं तो वो भी कर सकता हूं, लेकिन जो बेयर एक्ट का प्रोविजन है वही आपके सामने पहले आता है, फिर उसकी व्याख्या हम आपसे करते हैं। तो क्या कहा गया है, कोई बात अपराध नहीं है। मैंने आपसे कहा था हर बार ही लिखा मिलेगा आपको, कोई बात अपराध नहीं है जो न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश द्वारा किसी शक्ति के प्रयोग में की जाती है जिसके बारे में उसे सद्भावपूर्वक विश्वास है कि उसके पास वह है या उसे विधि द्वारा दी गई है। कोई बात अपराध नहीं है जो किसी न्यायाधीश द्वारा उसे विधि द्वारा प्रदान की गई शक्ति के अधीन रहते हुए न्यायिक कार्य करते हुए की जाती है। हम अपनी भाषा को चेंज भी कर सकते हैं, बदल के बोल सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि विधि द्वारा जो उसे शक्ति दी गई है, विधि द्वारा उसको पावर दिया गया है, उस पावर का प्रयोग वो न्यायिक कार्य में करे तो उसके द्वारा किया गया कार्य अपराध नहीं है। यानी न्यायाधीश जो होता है, न्यायाधीश को क्या होती है, न्यायाधीश को विधिक शक्ति यानी लीगल पावर मिलता है। लीगल पावर जो मिलता है इसका प्रयोग कहाँ करना है, न्यायिक कार्य में करना है। न्यायिक कार्य, अगर यह न्यायाधीश अपने लीगल शक्ति का प्रयोग न्यायिक कार्य में करता है तो इसके द्वारा किया गया कार्य अपराध नहीं है, नहीं है। यही समझाया गया, इतना ही है चार पॉइंट में। अगर कोई न्यायाधीश अपनी शक्ति का प्रयोग न्यायिक कार्य में करता है तो अपराध नहीं है। अब मान लीजिए कोई न्यायाधीश महोदय हैं और ये चले गए सब्जी मंडी और यहां जो है करेला लेने गए, करेला है साठ रुपए का, ये मांग रहे हैं चालीस रुपए में, वो नहीं दे रहा है, मारपीट हो गई सब्जी वाले से, उसने इनको उठा के पटक दिया, इसने उनको उठा के पटक दिया, दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए। न्यायाधीश ने कहा कि तुमको मैं जो है गंभीर चोट के लिए दंडित कराऊंगा, गंभीर चोट के लिए दंडित करूंगा, दंडित करूंगा। पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि आप यहां जो सब्जी वाले से लड़ रहे हो ये न्यायिक कार्य नहीं है। आप जज कहां हो? जज आप न्यायालय में हो। न्यायालय से निकलने के बाद, न्यायिक कार्य करने से हटने के बाद जब जन सामान्य के बीच में जाते हो तो आपका पद जज का है, लेकिन आप एक सामान्य नागरिक हो। यहां तो जो आप कर रहे हो वो भी अपराध है, मुकदमा तो आपके खिलाफ भी दर्ज हो जाएगा। सब्जी मंडी वाले के सब्जी वाला भी एक आम नागरिक है, भारतीय नागरिक है, पूरा स्वाभिमान सम्मान के साथ बैठ के अपना काम कर रहा है। सड़क पर टहलने वाले लोग सड़क छाप नहीं होते, पदों पर बैठने वाले लोग बहुत तोप नहीं होते, बस उनके इनके बीच में फर्क यह है कि उन्होंने कुछ परीक्षाओं को पास करके एक उच्च पद धारण किया है, उसके माध्यम से वो लोग कर्तव्य निभाते हैं और आम नागरिक अपने कर्तव्यों का पालन करता है। तो किसी भी अधिकारी को, किसी भी कर्मचारी को यह अधिकार नहीं है कि वो आम जनता के साथ बदतमीजी करे, चाहे वो कोई पीसीएस आईएएस का अधिकारी हो, चाहे नेताजी ही हो। अगर आम जनता से बदतमीजी करेंगे तो आम जनता ही देश की सत्ता का निर्धारण करती है, और जब देश की सत्ता का निर्धारण करती है तो कल के दिन सरकार बदल जाएगी। और ये होता है, सत्तर सालों में हमने देखा है सरकारों को बार बार बदलते हुए। तो इसलिए ध्यान दीजिएगा यहां पर कि न्यायाधीश जब न्यायिक कार्य कर रहे हैं तब कोई बात नहीं, लेकिन न्यायिक कार्य से हट करके अगर वो पब्लिक में अपराध करते हैं तो वो भी तो अपराधी हो गए, उन्हें भी दंड मिलना चाहिए। तो यहां पर इस बात को ध्यान रखिएगा, इन्हें बचाव कब है, अभी बचाव क्यों दिया गया है ये भी समझ लीजिए। कोई बात अपराध नहीं है जो न्यायिक रूप से कार्य करते हुए न्यायाधीश द्वारा विधिक शक्ति के अधीन रहते हुए सद्भाव पूर्वक की जाती है, क्योंकि न्यायाधीश जो होता है वो मृत्युदंड भी देता है। मृत्युदंड, अब किसी न्यायाधीश ने मृत्युदंड दिया तो मृत्युदंड जिसको दे दिया गया, जिस व्यक्ति को मृत्युदंड दिया गया, वो व्यक्ति इस बात के लिए नहीं कह सकता कि तुम्हारी हिम्मत कैसे पड़ी हमको मृत्युदंड देने की, वो नहीं कह सकता। इसी जगह पर एक आम आदमी, एक कोई आम आदमी है, आम आदमी ये अपनी अलग अलग से अदालत बना ले और यहां पे मृत्युदंड दे दे, तो ये जो मृत्युदंड देगा इस समय इसे कहा जाएगा कि इसने हत्या का अपराध किया है। लेकिन उसी जगह एक आदमी मृत्युदंड दे रहा है, उसे कहते हैं कि न्यायाधीश का कार्य है, और इसमें तो इनको मृत्युदंड के लिए सजा होगी क्योंकि आम आदमी है। यही मैंने समझाया था कि आम परिस्थितियों में किए गए कार्य अपराध हैं, जबकि इन परिस्थितियों में किए गए कार्य अपराध नहीं है। तो इनके आदेश से जिसको मृत्युदंड मिल रहा है वो भी तो एक अपराध बनता अगर सामान्य ढंग से देखा जाए। हम ही ने तो कहा है कि तमाम गवाहों और बयानों को सुनने के बाद यह अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि फला व्यक्ति ने फला व्यक्ति की हत्या की है, अतः बीएनएस की फला फला धाराओं में इस आदमी को मृत्युदंड दिया जाता है। तो आपने जो मृत्युदंड का आदेश दिया है उसे हम अगर चैलेंज करेंगे तो कहाँ टिकेगा वो? वो कहीं नहीं टिक पाएगा, क्योंकि ये धारा कहती है कि उसके द्वारा किया गया कार्य अपराध नहीं है। यानी सिंपल भाषा में समझ लें कि न्यायाधीश जो न्यायिक कार्य करते समय जो भी सजाएं देते हैं, जो भी कार्य करते हैं, उसे अपराध की श्रेणी में नहीं रखा जाता। तो इसको याद कर लीजिएगा, अच्छा रहेगा। आइए अब हम अगली धारा की तरफ चल रहे हैं, और ये धारा हमारी कौन सी है? धारा 16। हमने छिहत्तर सत्तर को पढ़ लिया, यह है धारा 78। धारा 78 इसे देखना है। इसमें क्या कहा गया है, इसकी हेडिंग को देखिए, न्यायालय के निर्णय या आदेश के अनुसरण में किया गया कार्य, ये धारा की हेडिंग है।
इसका एग्जाम्पल अक्सर आ जाता है परीक्षाओं में, इसलिए इसको भी पढ़ना है। न्यायालय के निर्णय या आदेश के अनुसरण में किया गया कार्य, कोई बात अपराध नहीं है। फिर देखिएगा, कोई बात जो न्यायालय के निर्णय या आदेश के अनुसरण में की जाए या उसके द्वारा अधिदिष्ट हो, यदि उस निर्णय या आदेश के प्रवृत्त रहते हुए की जाए, अपराध नहीं है। यानी कोई बात अपराध नहीं है जो न्यायालय के आदेश के अनुपालन में की जाए, चाहे उस न्यायालय को ऐसा निर्णय या आदेश देने की अधिकारिता ना रही हो, परंतु तब जबकि वह कार्य करने वाला व्यक्ति सद्भावपूर्वक विश्वास करता हो कि उस न्यायालय को वैसी अधिकारिता थी। अब ये बेयर एक्ट का प्रावधान है, इसको पढ़ने से आपको कुछ समझ में आया होगा, कुछ नहीं आया होगा। जो नहीं आया है उसे हम लोग समझने का प्रयास कर रहे हैं। चलिए इसी में देखते हैं। अब यहां पर हमने बताया आपको कि यहां पर क्या कहा जा रहा है, इस बात को ध्यान दीजिएगा कि न्यायालय का आदेश, आदेश का अनुपालन करना, अनुपालन करने वाले व्यक्ति का कार्य, बस इतना ही याद करना है आपको, पूरी कहानी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हमने धारा चौदह में पढ़ा तथ्य की भूल क्षम्य है विधि की नहीं, बस खत्म हो गया। धारा पंद्रह में हमने पढ़ा न्यायाधीश का कार्य, खत्म हो गया, बहुत नहीं परेशान होना है। धारा सोलह में हमने क्या पढ़ा, न्यायालय के आदेश या निर्देश का अनुपालन करने वाले व्यक्ति का कार्य, यानी जो न्यायालय के आदेश का पालन करेगा उसके कार्य को क्या कहा जाएगा, क्या वो अपराध होगा कि नहीं? तो कहा गया कि उसके द्वारा किया गया कार्य भी अपराध नहीं है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है जल्लाद। जल्लाद, जल्लाद कौन व्यक्ति है? जल्लाद वो व्यक्ति है जो वास्तविकता में मृत्युदंड देता है। जल्लाद और कोई व्यक्ति नहीं, सीधे वही मृत्युदंड देता है। अगर आप गौर से देखो, अगर सीधे आप गौर से देखो तो जल्लाद ही वो व्यक्ति है जो सीधे मृत्युदंड देने का कार्य करता है, और इसके अलावा कोई व्यक्ति नहीं है जो मृत्युदंड दे। अगर आप इनको किसी आदमी की फांसी की स्थिति की तरफ नजर डालें आप, तो आपको नजर में आ जाएगा कि क्या स्थितियां हैं। फांसी जब दी जाती है तब क्या होता है। मान लीजिए हम कहते हैं कि धारा सोलह की बात हो रही है, धारा सोलह में हम लोग चर्चा कर रहे हैं।
धारा 16 ये क्या हो रहा है? न्यायालय के आदेश का अनुपालन है। अब न्यायालय ने क्या किया? मृत्युदंड का आदेश दिया, मृत्युदंड का आदेश दिया। तो मृत्युदंड का जो पालन है वो कौन लोग करवाएंगे? जब पालन होगा तो वास्तविकता में पालन तो जल्लाद करवाएगा, लेकिन इसके साथ कौन लोग खड़े होंगे वहां पर? वहां पर जेलर खड़ा होगा, वहां पर डॉक्टर ने उसकी चिकित्सा की होगी, एक मजिस्ट्रेट वहां पर मृत्युदंड देते समय होगा, जल्लाद होगा, और जिसको मृत्युदंड देना है यानी वो अपराधी या दोषी व्यक्ति होगा। यानी एक, दो, तीन, चार, पांच, ये लोग मृत्युदंड देते समय होंगे। स्वस्थ आदमी को ही मृत्युदंड दिया जाता है, यानी वो स्वस्थ होना चाहिए, बीमार बीमार को नहीं देते। अब आपको बीमार हो जाएगा तो बीमार हो जाएगा, टल जाएगी कुछ दिन, लेकिन स्वस्थ होने पे ही सजा होगी। जेलर वहां रहेगा, मजिस्ट्रेट वहां रहेगा। टाइम मुकर्रर अगर है, टाइम फिक्स कर दिया गया है चार बज के पैंतीस ए एम, तो चार बज के पैंतीस पर ही मृत्युदंड दिया जाएगा। चार बज के पैंतीस मिनट एक सेकंड पर नहीं होगा, और चार बज के चौंतीस मिनट उनसठ सेकंड पर भी नहीं होगा। एग्जैक्ट टाइम पर लीवर खींचा जाएगा। इसीलिए आप देखते होंगे कि एक घड़ी देखता रहता है वो मजिस्ट्रेट, और घड़ी की सुई वहां जाती है, वो वहां पे हाथ में रुमाल लिए रहता है, वो वहां छोड़ता है। उसके उंगली के ऐसे होना, वहां पर जल्लाद की नजर उंगली पर रहती है। बस जैसे ही वहां पहुंचा, उसने छोड़ा, उसने खींचा, एग्जैक्ट टाइम पर मृत्युदंड दिया जाता है। तो सही ढंग से देखिए तो आप जल्लाद दोषी है, फिर ये लोग दोषी हैं, ये लोग भी सब वहीं खड़े हैं। जब हम किसी इंसान को पैदा नहीं कर सकते, बना नहीं सकते, रचना नहीं कर सकते, तो मृत्युदंड देने का अधिकार कैसे? क्योंकि मृत्युदंड हमारे कानून में है, दुनिया के सभी विकसित देशों के कानून में भी है, किसी ने नहीं हटाने का प्रयास किया। मृत्युदंड भय पैदा करता है आदमी के दिमाग में, ये डालता है कि अगर हमने ऐसा किया तो मृत्युदंड मिलेगा। डर के मारे बहुत सारे लोग हिम्मत नहीं करते। इस बात को समझने की जरूरत है। तो जल्लाद इसका बेस्ट एग्जाम्पल है। बेस्ट एग्जाम्पल किसका है? इस धारा 16 का बेस्ट एग्जाम्पल है, जिसमें कहा गया है कि न्यायाधीश के या न्यायालय के आदेश का अनुपालन करने वाले व्यक्ति द्वारा किया गया कार्य, तो सबसे इंपॉर्टेंट कार्य इसी का है। अगर वैसे आप देखोगे तो सभी लोग जो उसके निर्णय का अनुपालन करेंगे, अगर जमीन की बात है तो जमीन को जो नपवाने जा रहे हैं वो भी उसके अंतर्गत आएंगे, लेखपाल आएंगे, फलाने आएंगे। अगर किसी पति पत्नी का विवाद है वहां पर जो लोग अधिकारी लोग काम करेंगे वो भी उसमें आएंगे। तो यानी जितने भी आदेश हैं उनका जो जो लोग पालन करेंगे उन सभी को भी बचाव प्रदान किया गया है धारा 16 में। क्लियर हो रहा है? तो प्यारे भाइयों, आज मैंने आपको धारा 14 पढ़ाई।
जिसमें हमने आपसे कहा तथ्य की भूल क्षम्य है, क्षम्य है, विधि की नहीं। बस इतना ही याद करना है आपको। फिर हमने आपको धारा 15 बताई, जिसमें हमने आपसे कहा न्यायिकता कार्य करते हुए न्यायाधीश का कार्य, न्यायाधीश का कार्य। फिर हमने आपको धारा 16 बताई, जिसमें हमने आपसे कहा न्यायालय के निर्णय या आदेश का अनुपालन करने वाले व्यक्ति का कार्य। ये तीनों धाराएं आज आपको बताई गई हैं। चैप्टर का नाम है आपका, ये क्वेश्चंस हैं जो जो लिखे जा रहे हैं। चैप्टर का नाम है अध्याय 3। धारा कहाँ से कहाँ है? धारा है आपकी 14 से 44। चैप्टर का नाम है साधारण अपवाद। परीक्षा का प्रश्न हो सकता है कि साधारण अपवाद किस अध्याय में है, तो अध्याय 3 में है। साधारण अपवाद कहाँ से कहाँ है, तो धारा 14 से 44 में है। अध्याय 3 में क्या बताया गया है? साधारण अपवाद बताया गया है। धारा 14, धारा 15, धारा 16 में क्या है, इतनी बातों को तैयार करिएगा। उम्मीद करते हैं चीज़ें समझ में आ रही होंगी। Mission Institute का ऑनलाइन कोर्स चल रहा है, Mission Institute Prayagraj के नाम से हमारा एप्लीकेशन है, उस पर आप वहां जाके विजिट कर सकते हो, देख सकते हो। व्हाट्सएप पर Mission Institute Prayagraj के नाम से एक चैनल है, आप उसमें भी जुड़ सकते हो। अभी नया चैनल क्रिएट हुआ है, उसमें आप जुड़ जाएंगे तो आने वाले समय में बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगी, तो आप उसमें जुड़ जाइएगा। TELEGRAM पर भी चैनल है जहां करंट अफेयर भी आ रहा है, सारी चीज़ें वहां भी दिख जाएंगी आपको। टच में रहिए, Mission के साथ रहिए, अपने Mission को पूरा करिए। जय हिंद, जय भारत।